चलो, कहता है current carrying loop consist two identical semi circular part. अब देखो एक वायर है, एक लूप है, और उस लूप में हम, हमारे पास एक टू सेमी सर्कुलर लूप कर दिए, उसमें से सेमी सर्कल दो पार्ट कर दिए जिसकी रेडियस, हर एक की radius R है, और वो एक पार्ट x y प्लेन में है, दूसरा एक्स जेड में है, और हर एक लूप में करंट एक ही डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, वाई, अ, मतलब आई फ्लो हो रहा है। तो magnetic field due to two semi circular at the centre. पहले तो क्वेश्चन को समझने की कोशिश करो कि आर रेडियस का एक लूप है और वो अलग-अलग प्लेन में है। पहले तो हम प्लेन बना लेते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर प्लेन बनाऊं कुछ, तो आपको कुछ ऐसा, मैं आपको प्लेन, अ, बनाता हूँ, तो कुछ ऐसा, अ, प्लेन है यहाँ पे, और ये जो प्लेन है ये एक्स एक्सिस मेरा इधर हो गया, एक्स एक्सिस इधर हो गया, और वाई एक्सिस मेरा इधर है, और ये वर्टिकली नीचे माइनस वाई है, और जेड एक्सिस अगर देखोगे तो कुछ इधर है, तो ये प्लस जेड है, और बोर्ड के अंदर अगर देखोगे तो ये माइनस जेड है और ये माइनस एक्स है, और ये, ये सेंटर ओ है, ठीक है। अब यहाँ से समझने की कोशिश करना, ये ओरिजिन है ओ, और ये एक हम लोग पास बेसिकली, अ, प्लेन है, समझ रहे हो आप ना, ऐसा एक प्लेन है, इस टाइप से एक समझने की कोशिश करना, इस टाइप का एक प्लेन है और एक एक्स वाई प्लेन है। ये ऊपर वाला जो है मेरा ऐसे ऊपर वाला ये वाला जो प्लेन है दैट इज ये, ये जो प्लेन है बेसिकली ये वाला जो प्लेन है ऐसे, ये एक्स वाई प्लेन है और ये एक्स जेड प्लेन है। तो जो सर्कल है उसका एक पार्ट तो इस वाले प्लेन में है, समझ रहे ना। बुक अगर मैं देखूं यहां से, अगर तुम देखोगे जैसे ये बुक है, तो इस बुक में ये जो प्लेन है, इस बुक में अगर देख रहे हो तो ये जो प्लेन है यहाँ से, ये जो वर्टिकल वाला प्लेन है वो मेरा एक्स वाई प्लेन है, और ये जो हॉरिजेंटल ये नीचे वाला जो प्लेन है वो एक्स जेड प्लेन है। तो इस सर्कल का एक वाला पार्ट सर्कुलर लूप है, तो एक पार्ट तो इसमें है यार, एक पार्ट समझना, ये सर-, सर्कल है तो एक पार्ट तो लूप का इस वाले पार्ट में है और आधा पार्ट कुछ इस प्लेन में है, तो कुछ ऐसा, और इसमें करंट की डायरेक्शन सेम है। तो इसके सेंटर पर जो मैग्नेटिक फील्ड है और सी पे, सर्कल के सेंटर पे, उसकी कैलकुलेशन करनी है और इसकी रेडियस कुछ आर है। तो ये हमको समझ में आ गया होगा। तो चलो सबसे पहले आ, अगर हम देखें इसको, तो अगर radius R है तो पहले वाले अपर हाफ, जो अपर हाफ सर्कल है उसका मैग्नेटिक फील्ड अगर ऐसे है, करंट ऐसे फ्लो हो रही है, करंट ऐसे फ्लो हो रही, तो मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के अंदर जाएगा, बोर्ड के अंदर माइनस जे है, और जो ऐसे जो इस वाले हॉरिजॉन्टल वाले प्लेन में है, जो एक्स जेड प्लेन में है, उसका मैग्नेटिक फील्ड अगर देखोगे तो नीचे गया, नीचे माइनस वाई, तो एक अंदर गया, एक नीचे माइनस वाई, तो दोनों 90 डिग्री पर आ गए, इसका और इसका। तो एक इसका अगर मैग्नेटिक फील्ड देखोगे तो एक का तो माइनस वाई आ गया, माइनस जे कैप आ गया, ठीक है, इस वाले सर्कल का जो लोअर है, और ये जो अपर वाला सर्कल है उसका मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के अंदर चला गया जो कि माइनस के कैप है। ये दोनों एक दूसरे से 90 डिग्री पर है, तो एक दूसरे से 90 डिग्री पे है, दो वेक्टर होते हैं, तो उन दोनों वेक्टर का रिजल्टेंट लेने हम सबको आता है। तो एक ये वाले एक 90 डिग्री पर अगर दो वेक्टर हैं, ये माइनस के कैप और मान लो इधर बी वन गया और माइनस जे कैप इधर मान लो बी टू गया, तो ऑब्वियसली सेमी सर्कल है दोनों को, तो नेट मैग्नेटिक फील्ड जो बी होगा वो यहाँ से 45 डिग्री पर आएगा, क्योंकि ये दोनों वेक्टर आपस में इक्वल है। तो नेट मैग्नेटिक फील्ड बी की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी B one square plus B two square, और ये बी वन बी टू के जो रिजल्टेंट होता है रूट टू बी वन होगा। वैसे बी वन बी टू की वैल्यू निकाल लो, तो सेमी सर्कल का मैग्नेटिक फील्ड कितना होता है, तो सेमी सर्कल का मैग्नेटिक फील्ड पूरे सर्किल का होता है म्यू नॉट आई टू पर पाई आर, तो ये टू टू आर होता है, तो आधा सर्कल का फोर आर हो जाएगा। और उसी तरह से बी टू की वैल्यू आ जाएगी म्यू नॉट आई और ये आ जाएगा फोर आर वेक्टर में, अगर मैग्नीट्यूड लिख रहा हूं मैं, और ये दोनों अगर मैग्नीट्यूड में इक्वल है तो ऑब्वियसली यहाँ पर जब रखोगे तो mu naught I that is four R का स्क्वायर और प्लस ये आ जाएगा mu naught I that is four R का स्क्वायर। और ये सब रखने की जरूरत नहीं है, बस मैं तुम्हें समझाने के लिए डायरेक्ट याद कर लो कि नेट मैग्नेटिक फील्ड अगर दोनों वेक्टर इक्वल होते हैं तो रूट टू टाइम्स अब बी वन होगा, तो root two times B one that is mu naught I और यहाँ से फोर आर और रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, रेशनलाइज कर दोगे तो ये एक टू ने टू खत्म कर दिया, तो म्यू नॉट आई और टू रूट टू आर इसका फाइनल सोल्यूशन है जो कि 45 डिग्री पे आएगा, mu naught I two root two that.